हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं प्रणव और आप देख रहे हैं हमारा चैनल study 16। और आज हम लोग देखेंगे haryana judiciary के लिए, haryana civil judge 2021 के लिए इंपॉर्टेंट GK और current affairs question और इनके आंसर आपको बताना है क्या क्या हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, headquarter of Serum Institute of India is located on. Serum Institute का हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? इस यह क्वेश्चन इसलिए haryana civil judge में पूछा जा सकता है क्योंकि कोरोना वायरस चर्चा में है, तो उनसे रिलेटेड यह क्वेश्चन अभी काफ़ी पूछा जा रहा है एग्जाम में, इसलिए यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हेडक्वार्टर है जो सीरम इंस्टीट्यूट का वो पुणे में लोकेटेड है और इसके सीईओ काफ़ी बार पूछे जा रहे हैं। तो सीरम इंस्टीट्यूट के जो हेडक्वार्टर है वो पुणे में है और सीरम इंस्टीट्यूट के जो सीईओ हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, वो हैं अदार पूनावाला। तो इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, headquarter of International Solar Alliance is located on. जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? तो यह लोकेटेड है गुरुग्राम हरियाणा में। तो एक बात आपको बता दूं, अगर आप haryana civil judge की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि अब सीआरपीसी, सीपीसी और हर सब्जेक्ट की वीडियो आपको इस चैनल पर कुछ समय के बाद मिलना चालू हो जाएंगी और आप कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India which time selected for UNSC non permanent member. Bharat को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में अस्थायी सदस्यता दी गई है नॉन परमानेंट मेंबर की। आपको बताना है कितने साल के लिए भारत नॉन परमानेंट मेंबर की सीट के लिए सिलेक्ट हुआ है और कौन सी बार। तो मैं इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, Bharat United Nation Security Council की नॉन परमानेंट मेंबर दो साल की सदस्यता भारत को मिली है और इसे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद कहते हैं। और भारत को यह अस्थायी सदस्यता मिली है वो भी दो साल के लिए और आठवीं बार भारत को यह सदस्यता मिली है। इस, इस पहले पांच परमानेंट मेंबर हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, वो कौन कौन से हैं वो कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। सिविल जज लेवल एग्जाम में, एमपी सिविल जज में यह क्वेश्चन 2018 में पूछा गया था। तो पांच परमानेंट मेंबर हैं यूके, यूएसए, चाइना, फ्रांस और रसिया। आपको बतानी है फ्रांस की कैपिटल क्या है, क्योंकि इनकी कैपिटल भी कई बार पूछी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राफेल विमान पहली बार किस एयरबेस पर उतरे? राफेल विमान काफ़ी चर्चा में है, इसलिए यह क्वेश्चन haryana civil judge में पूछा जा सकता है। मैं आपको एक बात बता दूं, सबसे ज़्यादा स्टूडेंटों की जो वो क्वेश्चन आए हैं मेरे लिए कि सर सिविल जज में GK के क्वेश्चन करवाइए। GK क्वेश्चन काफ़ी कम आते हैं, लेकिन जो स्टूडेंट्स हैं वो या तो काफ़ी ज़्यादा पढ़ जाते हैं या फिर GK पर ध्यान नहीं देते हैं। लेकिन जी का GK के लिए ऐसा कुछ नहीं है, GK में जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है उसका कुछ खास मकसद या उद्देश्य होता है। तो जो राफेल काफ़ी चर्चा में है, इसलिए राफेल से क्वेश्चन पूछे जा, जा सकते हैं, कोरोना से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। राफेल विमान पहली बार किस एयरबेस पर उतरे? तो राफेल विमान पहली बार उतरे अंबाला एयरबेस पर, तो अंबाला इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, first chief minister of Haryana, Haryana के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो हरियाणा के प्रथम मुख्यमंत्री थे भगवत दयाल शर्मा। भगवत भगवत दयाल शर्मा हरियाणा के प्रथम मुख्यमंत्री थे। उसके अलावा आपको बताना है कि फर्स्ट गवर्नर हरियाणा के कौन थे? तो मैं आपके लिए बता देता हूँ, धर्मवीर या धर्मवीरा जो थे वो फर्स्ट गवर्नर थे। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौन थे। नेक्स्ट है, 2020 नोबेल पीस प्राइज किसको दिया गया? यहाँ पर मिस्टेक में सेलिब्रेटेड लिखा गया है, तो 2020 का शांति पुरस्कार, नोबेल शांति पुरस्कार किसको दिया गया है? क्वेश्चन अभी हाल ही में मध्य प्रदेश सिविल जज 2021, हाँ दोस्तों अभी एग्जाम हुआ था यह, जिसकी आंसर की अभी कुछ दिन पहले आई है। तो मध्य प्रदेश सिविल जज में यह क्वेश्चन पूछा गया था और मैंने इसके पहले वीडियो बनाई थी जीके की एमपी सिविल जज, आप सर्च कर सकते हैं। तो मैंने उसमें बताया था कि नोबेल प्राइज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे और मैंने बच्चों को बता दिया था कि नोबेल प्राइज पूरे नहीं पढ़ने हैं, कुछ स्टूडेंट पूरे नोबेल प्राइज पढ़ जाते हैं। मैंने उसमें भी स्पेशल बताया था कि या तो इकोनॉमिक्स का नोबेल पूछेंगे या पीस प्राइज यानी शांति का नोबेल पूछेंगे, और शांति का नोबेल पूछा गया। और मैंने एक, एक दो क्वेश्चन और बताए थे, वो भी फंसे हुए हैं। तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम WFP को 2020 का नोबेल का शांति पुरस्कार मिला गया, मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 का नोबेल इकोनॉमिक प्राइज यानी अर्थशास्त्र का नोबेल 2020 के लिए किसे मिला? तो मैं आपको बता दूं इंपॉर्टेंट नोबेल प्राइज है इकोनॉमिक्स का पूछा जा सकता है। यह मिला है पॉल आर मिलग्राम को और रॉबर्ट बी विल्सन को। स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक हो सकती है तो यह आप देख लीजिए। 2020 का नोबेल इकोनॉमिक प्राइज मिला है पॉल आर मिलग्राम को और रॉबर्ट बी विल्सन को। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है पराक्रम दिवस इज सेलिब्रेटेड ऑन। भारत सरकार ने अभी हाल ही में पराक्रम दिवस मनाने की शुरुआत की है। आपको बताना है यह किस महान व्यक्ति, किस महान व्यक्ति के जन्म दिवस पर यह मनाया जाता है। तो मैं आपको बता देता हूँ पराक्रम दिवस मनाया जाता है 23 जनवरी को और यह मनाया जाता है सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस को, जन्म दिवस पर। और भारत सरकार ने अभी हाल ही में इसे मनाना शुरू किया है, इसलिए यह क्वेश्चन अभी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हरियाणा डे सेलिब्रेटेड ऑन। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आप लोग बता सकते हैं। हरियाणा दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है स्थापना दिवस 1 नवंबर को। नेक्स्ट है गुड गवर्नेंस डे, सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? गुड गवर्नेंस डे जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस पर। तो कब है जन्म दिवस? आपको ईजिली आंसर पता है, 25 दिसंबर को मनाया जाता है गुड गवर्नेंस डे, इसे हिंदी में सुशासन दिवस भी कहते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट है मैक मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच स्थित है? मैं आपको बता दूं थोड़ी टाइपिंग में मिस्टेक है। मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच स्थित है? तो मैकमोहन रेखा स्थित है भारत और चीन के बीच। मैकमोहन रेखा भारत चीन के बीच स्थित है। और यह क्वेश्चन शायद मध्य प्रदेश सिविल जज में पूछा गया इसी बार। मैंने एक बात बताई थी आपके लिए, मध्य प्रदेश सिविल जज में मैंने बता दिया था कि भारत चीन विवाद, भारत पाकिस्तान विवाद चर्चा में रहें, इसलिए इनसे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो इनसे क्वेश्चन भी बने। जीके में क्वेश्चन बनते हैं उसका कुछ कारण होता है, कोरोना से बने, मैंने बताया था बनेंगे, और यह सब क्वेश्चन मेरे आए हैं, इसलिए आप यह देख सकते हैं, वीडियो मैंने पहले बताया था। मैकमोहन रेखा भारत चीन के बीच स्थित है और एलएसी और एलओसी का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। एलएसी का फुल फॉर्म होता है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल और एलओसी का फुल फॉर्म होता है लाइन ऑफ कंट्रोल। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है एलएसी भारत किस देश के साथ साझा करता है और एलओसी किस देश के साथ साझा करता है, यह आप बताएंगे। नेक्स्ट है रेड क्लिफ रेखा किन दो देशों के बीच स्थित है? सर रेड क्लिफ थे, उन्होंने यह रेखा का निर्धारण किया था, इसलिए इसे रेड क्लिफ लाइन बोलते हैं और यह भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है। आपको बताना है डूरंड रेखा किन दो देशों के बीच स्थित है। नेक्स्ट है चंद्रयान टू किस लॉन्चिंग व्हीकल से लॉन्च किया था? आपको पता है चंद्रयान टू लॉन्च किया था जो वो किस लॉन्चिंग व्हीकल से था? तो वो था G S L V M K three. G S L V M K three से भारत ने चंद्रयान टू लॉन्च किया था। यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई है स्पेलिंग में, तो चंद्रयान टू है यह।
लॉन्च किया था। नेक्स्ट है, कौन सा देश पहला अरब देश बना जिसने मंगल मिशन होप लॉन्च किया? तो यह देश है जो वो पहला ऐसा देश बन गया है जिसने मंगल मिशन लॉन्च किया है और पहला अरेबिक देश बन गया है, सॉरी पहला वो अरब देश बन गया। तो कौन है वो? यूएई है। यूएई का फुल फॉर्म है यूनाइटेड अरब इमिरेट्स। नेक्स्ट है, भारत के प्रधानमंत्री को लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड किस देश ने दिया? तो इंडियन प्राइम मिनिस्टर को जो लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है यूएसए ने, यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका ने। और यहाँ के अभी नए राष्ट्रपति बने हैं, कौन बने हैं? जो बाइडन। और एक बार अमेरिका का राष्ट्रपति एक बार में चार साल तक रह सकता है, दूसरी बार में चार साल, मैक्सिमम आठ बार, दो बार से ज़्यादा वो नहीं रह सकता। यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और भारत में जो फंडामेंटल राइट लिए गए हैं पार्ट थर्ड में हैं जो, वो भी USA United States of America से लिए गए हैं, काफ़ी अच्छे से आप यह जानते हैं। नेक्स्ट है, National Institute of Virology is situated at. National Institute of Virology का हेडक्वार्टर कहाँ है, वायरोलॉजी कहाँ है? तो यह है पुणे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस शास्त्रीय गायक के नाम पर सौरमंडल में मंगल एवं बृहस्पति ग्रह के बीच एक छोटे से ग्रह का नाम रखा गया है? तो किस महान शास्त्रीय गायक के नाम पर रखा गया है? इसमें थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक है, आप देख लीजिए। तो यह रखा गया है पंडित जसराज के नाम पर। तो इस वीडियो में हम लोगों ने देखे haryana civil judge से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि अगर आप लोग सब्सक्राइब करेंगे तो हम लोग haryana judiciary से रिलेटेड और वीडियो डालेंगे, क्योंकि सीआरपीसी की हम लोग सोच रहे हैं कि 500 से 600 क्वेश्चन करवाए जाएं और आईपीसी के भी करवाए जाएं, कॉन्स्टिट्यूशन के भी करवाए जाएं, क्योंकि इन विषय पर मैं काफ़ी वर्ष पहले भी पढ़ा चुका हूं, इसलिए इन वीडियो में इन पर मैं वीडियो बना सकता हूं। So thanks for watching the video, thank you.